Welcome to geology aspirant YouTube channel. So आज हम डिस्कस करेंगे regarding your plane, direction and symbol. ठीक है, Crystallography के पॉइंट ऑफ व्यू से plane, direction एंड सिंबल के ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बेसिक कॉन्सेप्ट है ऑफ Crystallography. लाइक हमने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था यूनिट सेल किसको बोलना है, लाटिस कब बोलना है, मोटिव क्या है या फिर बेसिस, हर एक चीज़ हमने बेसिक के रिगार्डिंग डिस्कस किया था from the point of view of crystallography. Like that यहाँ पर भी हम डिस्कस करेंगे Crystallography के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बेसिक चीज़ें जिसके, जिसको लेके मतलब हर एक चीज़ हम Crystallography में डिराइव करते हैं, फिर हर एक चीज़ को समझने के लिए ये जो बेसिक वाले चीज़ है इनको समझना ज़रूरी है। ठीक है, तो बेसिक वाले चीज़ क्या क्या है, plane, direction एंड सिंबल। तो Crystallography में हर एक चीज़ का कुछ ना कुछ एक इंपॉर्टेंस रहता है। लाइक plane हम अगर बोल रहे हैं तो plane को भी रिप्रेजेंटेशन करने का या फिर रिप्रेजेंट जो हम करते हैं उसको रिप्रेजेंटेशन ऑफ plane जिसको आप बोलते हो, तो उसको भी इंडिकेट करने का कुछ सिंबॉलिक वे है, कुछ ब्रैकेट हम यूज करते हैं। Like that in case of direction, तो direction को भी कुछ मतलब ब्रैकेट के द्वारा क्या किया जाता है, उसको भी इंडिकेट किया जाता है। तो हर एक चीज़ को यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिकेशन दिया जाता है फ्रॉम मतलब उसका कुछ ना कुछ एक ब्रैकेट के द्वारा, या फिर हर एक चीज़ का यहाँ पर इंपॉर्टेंस रहता है। कहीं पर आपको स्क्वायर ब्रैकेट देखने को मिलेगा, कहीं पर राउंड ब्रैकेट, तो हर एक ब्रैकेट का भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस रहता है। कहीं पर विदाउट ब्रैकेट आपको कुछ मतलब पैरामीटर्स देखने को मिलेंगे फेस के, तो हर एक चीज़ का यहाँ पर इंपॉर्टेंस है। तो चलिए फिर डिस्कस करते हैं plane क्या है, direction और सिंबल। तो चलिए फिर देखते हैं हमारा जो पहला पॉइंट है, ए Miller symbol, ठीक है, व्हिच इज़ नॉट ब्रैकेटेड. मतलब एक Miller symbol. अब Miller symbol क्या है आप सभी को पता है, क्योंकि इससे पहले हमने मिलर इंडिसेस देखा, वेस पैरामीटर किसको बोलते हैं वो हमने देखा, और वेस पैरामीटर से किस तरह हम, हम मिलर इंडिसेस को निकाल सकते हैं वो भी हमने न्यूमेरिकल के थ्रू देखा। ठीक है, तो हाँ, plane या, या फिर आप बोल रहे हो जिसको direction सिंबल, ठीक है, ए, तो उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, a Miller symbol which is not bracketed. एक Miller symbol है जो कि ब्रैकेटेड नहीं है, मीन्स वो ओपन है। अब Miller symbol क्या है, a series of whole number, जो कि हमने न्यूमेरिकल के सीरीज में देखा था। फिर जब हम न्यूमेरिकल को सॉल्व कर रहे थे, दो पार्ट में हमने न्यूमेरिकल भी कवर किया था, तो उसके अंदर हम देख रहे थे किस तरह मतलब Miller symbol को लिखा जाता है। ठीक है, तो वहाँ पर तीन होल नंबर रहते हैं, और you can say in case of hexagonal crystal system वहाँ पर चार होल नंबर रहेंगे जो कि एक सीरीज में रहेंगे, और उसी को ही हम बोले थे Miller symbol. ठीक है, तो Miller symbol अगर नहीं ब्रैकेटेड नहीं है, strictly denotes a single face. अगर Miller symbol ब्रैकेटेड नहीं है तो वो स्ट्रिक्टली किसको, सिंगल फेस को डिनोट कर रहा है, not if not the multiple face. ठीक है, अगर सी, आपको सिंगल फेस को डिनोट करना है या फिर सिंगल फेस को इन Crystallography रिप्रेजेंट करना है तो आपको विदाउट ब्रैकेट आपको सिर्फ मिलर इंडिसेस लिखना है। मिलर इंडिसेस क्या है, a series of whole number. तो आपको a series of whole number को या फिर दो या तीन जो भी होल नंबर आएंगे उसको according to the crystallographic axis like A B and C के मैनर में आपको सिर्फ लिख देना विदाउट ब्रैकेट, तो उस, उसी से आपको पता चल जाएगा, या फिर हर एक पर्सन को जो भी Crystallography पढ़ रहा है उसको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये एक फेस के बारे में यहाँ पर बात हो रहा है। But while the bracketed symbol represents all the face of a form, ठीक है। लेकिन जब आप उसी में ब्रैकेट डाल दो या वही Miller symbol में जो अगर ब्रैकेट डाल दो तो कंप्लीट फॉर्म का सिंबल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। कंप्लीट फॉर्म का जो भी फेस है उसको वो रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। एक फॉर्म है उसके अंदर जितने भी फेस प्रेजेंट है तो उसको अगर आपको रिप्रेजेंट करवाना है तो you have to use bracket, but आपको सिर्फ एक ही फेस के बारे में बात करना है तो then you have to neglect the bracket, ठीक है। तो ब्रैकेट का भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस है। ब्रैकेट किस तरह का क्या है वो भी हम देखेंगे, ठीक है, आगे। The general symbol of a face that cuts all the axis at different length. कोई एक ऐसा फेस है जो कि हर एक क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को डिफरेंट लेंथ में कट कर रहा है, ठीक है, not in equal length, it cutting all the crystallographic axis in unequal length और you can say different length. Then उसको हम किस तरह लिखेंगे, एच के एल, इस मैनर में हम उसको लिखते हैं। एच का एच क्या है, एक होल नंबर आएगा and also K is a whole number and like that L also a whole number, ठीक है। तो जो होल नंबर हम बोल रहे थे या फिर मिलर इंडिसेस जो हम बोल रहे थे या फिर Miller symbol जिसको आप बोल रहे थे, जिसको आप कैलकुलेट कर रहे थे फ्रॉम योर फेस पैरामीटर, ठीक है, और उसके भी कुछ स्टेप थे कैलकुलेट करने को। तो Miller symbol को ही हम क्या बोल रहे हैं, एच के एल। तो Miller symbol के अंदर कुछ भी आ सकता है, कोई एक होल नंबर आ सकता है, तो उसको एक मतलब सिंबॉलिक वे में या फिर उसको मतलब लाइक एक एग्जाम्पल के थ्रू हम एच के एल हर वक्त डिनोट करते हैं। लेकिन जब होल नंबर आएगा तो वहाँ पर होल नंबर लिखा जाएगा। But in case of H, H क्या है तो वो ए एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है, like that in case of B, B representing the B axis and L representing your C axis, ठीक है। तो इस तरह वो एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है और उसी को ही सिंबॉलिक वे में हम एच के एल लिखते हैं, जो कि अनइक्वल लेंथ में, डिफरेंट लेंथ में एक फेस हर एक क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को कट कर रहा है। एंड फॉर हेक्सागोनल सिस्टम जी, मतलब crystal, मतलब हमारे पास जो भी Crystallography है या फिर जो भी हम Crystallography पढ़ते हैं उसको हमने कितना crystal system में डिवाइड किया वो भी हम आगे देखेंगे। तो उसको हमने डिवाइड किया 6 crystal system, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द एक्सिस, वो आगे हम देखेंगे। लेकिन जो भी वो 6 crystal system है उसमें से हर एक crystal system में 3 ही एक्सिस आपको देखने को मिलेगा एक्सेप्ट हेक्सागोनल crystal system. तो हाँ, हर एक crystal system के लिए अगर डिफरेंट लेंथ में कोई भी फेस एक्सिस को कट करा तो उसके लिए आप सिंबॉलिक वे में उसको अगर रिप्रेजेंट करते हो तो उसको एच के एल ही हम लिखेंगे। But in case of hexagonal जहाँ पर कि आपको 4 क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस देखने को मिलेंगे, क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस यहाँ पर कितना रहेंगे, 4, तो वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इसी एच के एल को H K I L add हो जाएगा, आई और एक यहाँ पर एक्सिस है तो हाँ यहाँ पर फ्रंट में frontal right and frontal left में 2 एक्सिस रहते हैं। जब हम हेक्सागोनल crystal system देखेंगे तो वहाँ पर ये चीज़ हम डिटेल में अच्छे से हर एक एक्सिस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसका ओरिएंटेशन क्या रहता है, किस तरह वो रन करते हैं, कौन सा एंड उसका पॉजिटिव रहेगा, कौन सा एंड नेगेटिव रहेगा, हर एक चीज़ वहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है। बट हाँ, जब बात आता है हेक्सागोनल crystal system का तो यहाँ पर आपको 4 एक्सिस देखने को मिलेंगे और वो अगर चारों एक्सिस को कोई भी अगर फेस अनइक्वल लेंथ में कट कर रहा है या फिर एक फेस है जो कि चारों एक्सिस को अनइक्वल लेंथ में कट कर रहा है, तो हाँ उस टाइम में हम उसको सिंबॉलिक वे में एच के आई एल के अकॉर्डिंग रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो कुछ सिंबल है, लाइक plane का बात करते हैं, ठीक है। plane कोई भी एक crystal के फॉर्म है उसके अंदर हम plane लेते हैं तो plane का क्या रहता है, ऑब्वियसली plane का हम इंक्लिनेशन देखते हैं कितना इंक्लाइंड है, और इंक्लिनेशन के अकॉर्डिंग हम उसका देखते हैं कौन से वो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस को कट कर रहा है और उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं in sense of Miller indices, ठीक है। तो या, या फिर मिलर इंडिसेस में अगर नहीं करते तो उससे पहले हम उसमें उसको किसमें लिखते हैं, according to the crystallographic axis, like हम लिखते हैं four A two A three B, इस तरह हम लिखते हैं उसको। तो उसको हम क्या बोलते हैं, Weiss parameter. जहाँ पर एक्सिस का रेफरेंस दिया जाता है that is known as your Weiss parameter. But जहाँ पर एक्सिस का रेफरेंस को हमें ओमिट करना है या फिर एक होल नंबर लेके आना है that is known as your Miller symbol, ठीक है। तो Miller symbol को अगर आप लिखते हो विद इन ब्रैकेट, तो हमने देखा था स्टार्टिंग में, उसको हम क्या बोलेंगे, वो एक फॉर्म का कंप्लीट एक फॉर्म है, उसका हर एक फेस को इंडिकेट करता है विद इन ब्रैकेट, ठीक है। तो plane भी उसी तरह है, plane का सिंबल हम इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। और family of plane, एक plane अगर रहेगा तो उसको हम इस तरह लिखेंगे, और अगर फैम बहुत सारे plane रहेंगे तो ये ब्रैकेट हम यूज करेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ ना कुछ एक नंबर आएंगे, वो नंबर अभी मैं दे रहा हूँ, लाइक हम बोल सकते हैं एच के एल, तो ये क्या, this is your plane, but H K L इस तरह अगर रहा family of plane, like that. जब भी हम direction का बात करेंगे तो हाँ direction में भी उसी तरह दो ब्रैकेट यूज होते हैं। एक ये देखिए, जब बात करिएगा direction का, सिर्फ एक सिंगल direction का आप, direction को आपको रिप्रेजेंटेशन करना या फिर रिप्रेजेंट कर रहे हो सिंगल direction को, when you are going to represent a single direction then you have to use this bracket, and when you have to represent family of direction then you have to use this bracket. तो जब भी आगे से आपको ये ब्रैकेट्स देखने को मिले तो आपको समझ जाना है कि हाँ ये जब भी इस तरह का ब्रैकेट मिले तो ये family of direction को रिप्रेजेंट कर रहा है। जब भी आपको इस तरह का ब्रैकेट मिले this is representing your family of plane, like that. When you are talking about direction then this bracket represent a single direction, and when you are talking about plane then this bracket representing a single plane, not multiple plane. Multiple plane के लिए या फिर family of plane के लिए हम ये ब्रैकेट को यूज कर रहे थे। और उसी तरह Miller symbol का भी हमने देखा था, अगर Miller symbol अगर विद इन ब्रैकेट रहता है तो हाँ हम उसको बोलते हैं, मतलब एक जो फॉर्म है उसके अंदर कंप्लीट जितने भी फेस है all the faces representing within a bracket. But when आप, आपको एक ही फेस को रिप्रेजेंट करना है इन ए फॉर्म तो हम उसको विदाउट ब्रैकेट लिखते हैं। तो ये थे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट रिगार्डिंग और plane, direction and symbol. कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए। Thank you for watching.